हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखने वाले हैं HTML and CSS का यूज़ करके अपने वेब पेज के ऊपर, अपने वेब ब्राउज़र के ऊपर किस प्रकार से हम कूपन को क्रिएट करते हैं उस चीज़ को। तो यहाँ पर आज का हमारा टॉपिक है how to create a coupon with CSS। इसमें हम HTML का कोड भी आपको लिख कर दिखाएंगे और CSS का भी उस पर यूज़ करके हम दिखाएंगे, जिससे आपके सारे डाउट्स और सारे के सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। अभी तक हम डायरेक्टली आपको HTML का कोड दे देते थे, लेकिन इस प्रोजेक्ट के अंदर हम क्या करने वाले हैं, HTML को साथ साथ लिखते हुए जाएंगे और साथ में ही हम CSS को भी क्या करना सीखेंगे, ऐड करना सीखेंगे। तो जो हमारा कूपन होगा कुछ इस प्रकार से डिस्प्ले होगा। जब भी आप किसी भी प्रोडक्ट को सेल करते हैं, परचेज करते हैं या फिर ऑर्डर करते हैं, तो उस कंडीशन पे आपको कूपन अप्लाई करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो वो जो ऑप्शंस होते हैं कूपन्स के, जो कूपन्स आपके सामने डिस्प्ले होते हैं, कितने परसेंट डिस्काउंट है, इस एक्सपायरी डेट क्या है या फिर उसका कोड क्या है, इस प्रकार से काफ़ी सारी चीज़ें आपको प्रोडक्ट के बारे में देखने को मिलती हैं। तो वो सारी चीज़ें आपके वेब ब्राउज़र के ऊपर किस प्रकार से क्रिएट की जाती हैं, किस प्रकार से वो डिस्प्ले होती हैं, उसी को आज हम सीखने वाले हैं। जो हमारा कूपन होगा कुछ इस प्रकार से डिस्प्ले होगा। इसके चारों तरफ अगर आप देखें तो एक डॉटेड टाइप का क्या है, बॉर्डर है जो कि ग्रे कलर में है, और टॉप में आपके जो भी कंपनी होगी उसका नेम होगा। उसके बाद जो भी आपका प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, उसकी इमेज आप शो करेंगे, किस प्रोडक्ट पर आप कूपन को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, वो कितने परसेंट ऑफ चल रहा है परचेजिंग पर, ये सारी चीज़ें। उसके बाद यहाँ पर आप हेडिंग के अंदर twenty percent off your purchase इस प्रकार से, और कुछ आपको टेक्स्ट यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि हम एक रैंडम टेक्स्ट को जनरेट करेंगे। यहाँ पर आप एक्चुअल में किसी भी वेबसाइट का कूपन देख करके क्या कर सकते हैं, उसको क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ आपको आइडिया देंगे। सारी चीज़ें आप अच्छे से आप कर पाएंगे अगर आपको आइडिया मिल जाएगी किसी भी चीज़ को क्रिएट करने की, तो आपको ध्यान से सीखना है। उसके बाद यहाँ से यूज़ प्रोमो कोड, यहाँ पर आप कोड भी दे सकते हैं, एक्सपायरी डेट क्या होने वाली है इसको भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो हमारा कूपन होगा वो बन करके तैयार होगा। अब सबसे पहले हम इसके लिए HTML को डिज़ाइन करने वाले हैं। तो यहाँ पर HTML के लिए एक एच वन हेडिंग को क्रिएट किया गया है और सेपरेट डिव के अंदर हम इसको रखेंगे और एक कंटेनर बना लेंगे। कंटेनर के अंदर हम पार्टिकुलर चीजों को कर रहे होंगे। उसके बाद यहाँ से हमने इमेज को ऐड कर रखा है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं इमेज को। उसके बाद ये हमारी एच वन हेडिंग होगी और यहाँ से पैराग्राफ के अंदर हमने कुछ टेक्स्ट को लिख रखा है। उसी प्रकार से ये भी पैराग्राफ के अंदर हमने कुछ कोड को लिख रखा है, उस प्रकार से ये भी है। तो इन सभी चीज़ों को हम एक एक करके क्रिएट करने वाले हैं। सबसे पहले हम HTML, यहाँ पर हमने HTML की एक फाइल बना रखी है, coupon dot H T M L, coupon dot C S S, और CSS फाइल को मैंने HTML के साथ क्या कर दिया है, यहाँ से लिंक कर दिया है। अब यहाँ पर क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हमें क्रिएट क्या करना है, जो भी हमारी कंपनी का नेम होगा, Learn Computer GSCTI मैंने एज ए कंपनी नेम यहाँ पर ले लिया है। आप कुछ और भी नेम ले सकते हैं, तो मैंने इसी को नेम लिया हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक ड्यू को क्रिएट कर लेंगे। मैंने एक ड्यू को क्रिएट कर लिया और इस ड्यू का मैंने क्लास नेम क्या दे दिया, यहाँ से क्लास नेम मैंने इसको दे दिया कूपन।
मैंने इसका क्लास नेम क्या रख दिया, यहाँ से कूपन रख दिया। उसके बाद अब इसके अंदर, इसी ड्यू के अंदर हम क्या करने वाले हैं, एक और ड्यू को क्रिएट करेंगे। ये ड्यू हमारा क्या होगा, इस ड्यू को मैंने क्लास नेम क्या दे दिया, class name as a container दे दिया। तो यहाँ से मैंने इसका क्लास नेम क्या रख दिया, कंटेनर रख दिया। उसके बाद अब मुझे क्या करना है, अब इसके अंदर हम अपनी एस थ्री हेडिंग को क्रिएट करेंगे। जो हमारा यहाँ पर कूपन का ड्यू है वो क्या होगा, इसी के अंदर पूरा का पूरा टेक्स्ट यानी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन लिखी जाएगी। पूरा का पूरा कूपन इसी ड्यू के अंदर क्रिएट किया जाएगा, ये एंड तक जाएगा। लेकिन पार्टिकुलर हम अलग अलग कंटेनर बनाएंगे जिसके अंदर हम अपनी इंफॉर्मेशन को कंटेन करेंगे। तो फर्स्ट कंटेनर हमने यहाँ से क्रिएट कर लिया जिसके अंदर हम अपनी एस थ्री हेडिंग को लेंगे। जैसे कि आपको जो आपका कंपनी का नेम यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है, इसको हम एस थ्री हेडिंग के अंदर क्रिएट कर रहे होंगे। जैसे कि आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं लर्न Computer GSCTI। तो ये एस थ्री हेडिंग के अंदर इसको हम क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ से मैंने क्या दे दिया, लर्न Computer GSCTI मैं दे दूंगी यहाँ से लर्न कंप्यूटर, मैंने यहाँ से दे दिया लर्न Computer GSCTI। आप चाहें तो कुछ अलग नेम भी रख सकते हैं, आपकी जो भी इच्छा हो आप वो कंपनी का नेम रख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद अभी के लिए पेज को रिफ्रेश करेंगे तो अभी क्या आपको देखने को मिल रहा है, सिर्फ यहाँ पर सिंपल सी हेडिंग देखने को मिल रही है। अब नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, नेक्स्ट काम हमें अपनी इमेज को ऐड करना है। तो मैंने पहले से ही इमेज को यहाँ पर क्या कर रखा है, डाउनलोड करके रखा हुआ है। इमेज बर्गर इमेज, इस प्रकार से हमारी कुछ इमेज है, इसी को हम क्या करने वाले हैं, इस इमेज को ऐड करने वाले हैं। तो इसके लिए हम सिंपल सा क्या कर देंगे, इमेज टैग को लेंगे यहाँ पर अपने ड्यू के अंदर। उसके बाद मैंने यहाँ से इमेज को लिया और इमेज के अंदर मैंने क्या कर दिया, यहाँ से इम्प्लीमेंट कर दिया। सोर्स में मैंने क्या दे दी, अपनी लिंक दे दी। मुझे पता है कि बर्गर इमेज नेम की मेरी लिंक है, ये वाली लिंक है लास्ट वाली, इसको मैंने ऐड कर दिया। उसके बाद मैंने यहाँ से एक अल्टरनेटिव नेम दे दिया। बाय चांस मेरी इमेज जो है वो डिस्प्ले नहीं हो पाती है तो उस कंडीशन पे एक नेम क्या हो जाना चाहिए, डिस्प्ले हो जाना चाहिए। तो मैंने यहाँ से बर्गर नेम दे दिया और इसको सेव किया। सेव करने के बाद पेज को यहाँ से मैंने रिफ्रेश किया तो उस कंडीशन पे हमारी इमेज कैसे दिख रही है, अभी कुछ इस प्रकार से क्या हो रही है, दिख रही है। तो अभी के लिए हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं। अभी CSS को जब हम इम्प्लीमेंट करेंगे तो और सारी चीज़ों को हम सीखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, नेक्स्ट काम जो था, अगर यहाँ पर अगर आकर के आप देखते हैं तो नेक्स्ट यहाँ पर हमें एक एस, यहाँ पर एक एच वन हेडिंग या एच टू हेडिंग करके एक हेडिंग को मुझे क्या करना है, क्रिएट करना है। वैसे तो ये एच टू हेडिंग होगी, तो यहाँ से एक एच टू हेडिंग को हम क्रिएट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ से एक और डिव कंटेनर को बना लिया। इसी डिव के अंदर जो हमारा कूपन वाला डिव था उसी डिव के अंदर मैंने एक और डिव को क्रिएट किया और इसका भी क्लास नेम मैंने क्या रख दिया, क्लास नेम भी मैंने एज अ कंटेनर रख दिया। उसके बाद इन सभी का क्लास नेम क्यों सेम दे रहे हैं, क्योंकि हम इन सभी के लिए प्रॉपर्टी, कुछ प्रॉपर्टी ऐसी होंगी जो सिमिलर सेट करने वाले हैं, इस वजह से मैंने इन सभी का क्लास नेम कंटेनर रखा हुआ है। उसके बाद मैंने इसके लिए क्या स्टाइल ऐड कर दी, कुछ स्टाइल मैं यहीं पर ऐड कर दूंगी। क्यों ऐड कर दूंगी, क्योंकि कंटेनर के लिए मैं पार्टिकुलर कुछ स्टाइल्स ऐड करूंगी जब CSS में जा करके, तो वो सारी स्टाइल्स क्या होंगी, इंप्लीमेंट होंगी। बट अगर मैंने किसी भी एलिमेंट को एज अ इनलाइन स्टाइल दे दिया है तो वो किसी भी कंडीशन पे चेंज नहीं होगी। चाहे तो आप यहाँ पर कोई भी स्टाइल अगर देंगे, लेकिन पार्टिकुलर मैं इस वाले डिव को एक स्टाइल देना चाहती हूँ जो कि सिर्फ कहाँ पर इंप्लीमेंट होगा, यहाँ पर भी इंप्लीमेंट होगा और यहाँ पर वो इम्प्लीमेंट नहीं होगा, क्योंकि मैंने सिर्फ इस वाले कंटेनर के लिए दिया है। तो मुझे सभी कंटेनर के लिए स्टाइल नहीं देनी है, उस कंडीशन पे मैंने यहाँ पर एक इनलाइन स्टाइल को ऐड कर दिया, जिसके लिए हम क्या लेते हैं, स्टाइल टैग को लेते हैं और यहाँ से मुझे क्या स्टाइल ऐड करना है, जो बैकग्राउंड कलर ऐड करना है उसको मुझे यहाँ पर व्हाइट ऐड कर देना है। उसके बाद मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद अब क्या करने वाले हैं, यहाँ से पेज को रिफ्रेश करेंगे तो अभी क्या चेंज अब देखने को मिलता है, कुछ भी नहीं। उसके बाद मुझे करना क्या है, इसी डिव के अंदर जो मुझे चीज़ें करनी है वो हमें यहाँ पर हेडिंग को क्या करना है, क्रिएट करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम अपनी हेडिंग को भी क्रिएट करने वाले हैं सेम डिव के अंदर। तो यहाँ से मैंने एच टू एलिमेंट को ले लिया, तो इसके लिए यहाँ से इंटर कर देते हैं और यहाँ पर मैंने क्या ले लिया, एक एच टू हेडिंग ले ली। और हम चाहते हैं कि ये बोल्ड में हो, तो यहाँ से मैंने बी आर बी टैग का भी यूज़ कर लिया, यानी बोल्ड करने के लिए अपनी हेडिंग को। बाय डिफ़ॉल्ट तो ये बोल्ड ही होती है, लेकिन मैंने यहाँ से बी यूज़ कर लिया बोल्ड करने के लिए। ट्वेंटी परसेंट ऑफ योर, जैसे कि लिखा हुआ है, परचेज। मैंने यहाँ से क्या कर दिया, ट्वेंटी परसेंट ऑफ योर परचेज। मैंने पेज को रिफ्रेश कर दिया और यहाँ से ये टेक्स्ट भी हमें क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है, लेकिन ये इमेज पूरे पे नहीं आ रही है। अभी इसको भी हम सेट करने वाले हैं, तो अभी के लिए मैंने सिर्फ इतना ही किया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, यहाँ से अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास क्या हो रहा है, कुछ टेक्स्ट यानी कुछ पैराग्राफ क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। तो यहाँ पर इसके बाद मुझे क्या ऐड करना है, इसी डिव कंटेनर के अंदर मुझे एक पैराग्राफ को क्रिएट करना है। जब भी हमें कुछ रैंडम पैराग्राफ जनरेट करना होता है तो उसके लिए हम लॉरेन नेम का क्या होता है, यहाँ पर एक एमेट होता है, एमेट एब्रिविएशन, इसको अगर हम यूज करते हैं, जैसे मैंने इस पर क्लिक किया उस कंडीशन पे हमारे पास मल्टीपल लाइंस क्या हो जाएंगी, ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएंगे। राइट क्लिक करके फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लेंगे तो ये ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, अरेंज हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर मुझे इसको और भी अरेंज करना है तो इसको हम खुद से भी कर सकते हैं। तो यहाँ से कुछ इतना क्या हो चुका है, ये अरेंज हो चुका है।
और मैंने इसके लिए यहाँ से थोड़ा सा इसको मैंने सेट कर दिया और यहाँ से मैंने इंटर कर दिया। तो इस प्रकार से दो तीन लाइन का टेक्स्ट क्या हो जाता है हमारे पास आ जाता है। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, आपको रैंडम टेक्स्ट अगर जनरेट करना है कहीं पर भी तो उसके लिए आप क्या लिखेंगे, लॉरेन लॉरेम लिखेंगे, उस कंडीशन पे आप एमिट जनरेट कर सकते हैं। तो ये हमारा पैराग्राफ यहाँ पर क्या हो चुका है, आ चुका है। अब पेज को अगर रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर ये पैराग्राफ अभी कुछ इस प्रकार से डिस्प्ले हो रहा है। अभी इस पर ध्यान नहीं देना है, बट चीज़ें क्या हो रही हैं, जैसे हम चाहते हैं वैसे वैसे चीज़ें यहाँ पर ऐड हो रही हैं। अब नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, नेक्स्ट काम यहाँ पर यूज प्रोमो कोड, यहाँ पर जो आपके लिए कोड है इसको थोड़ा सा हम क्या कर लेते हैं, इसकी साइज को जूम कर लेते हैं ताकि आपको डिस्प्ले हो सके। तो यहाँ से मैंने इसको जूम कर लिया। यूज प्रोमो कोड BOH232, यहाँ पर क्या दिया गया है, कोड दिया गया है, जिसके लिए हम क्या करने वाले हैं, एक और ड्यू कंटेनर को क्रिएट करने वाले हैं। अब इसके लिए हम क्या कर लेते हैं, एक और ड्यू कंटेनर को क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ से मैंने एक और ड्यू ले लिया। उसके बाद इसकी भी क्लास नेम हम सेम रखने वाले हैं, कंटेनर। तो मैंने यहाँ से क्लास नेम क्या ले लिया, एज अ कंटेनर ले लिया। उसके बाद हमें क्या करना है, इस ड्यू के अंदर हमने यहाँ पर देखा कि हमें यहाँ पर क्या देना है, कोड देना है। तो कोड के लिए यहाँ पर कोड क्या है, यूज प्रोमो कोड, यहाँ पर ये लिखा गया है यूज प्रोमो कोड। उसके बाद ये किसके अंदर लिखा गया है, अगर यहाँ पर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर एक पैराग्राफ के अंदर लिखा गया है, बट यहाँ पर जो ये आपको टेक्स्ट डिस्प्ले हो रहा है इस पे बैकग्राउंड पे भी कुछ कलर है और यहाँ पर ये क्या है, बोल्ड में दिखाई दे रहा है। तो इसको किस प्रकार से क्रिएट करेंगे, तो सबसे पहले मैंने यहाँ से एक पैराग्राफ को क्रिएट कर लिया और यहाँ से सेम चीजें मैंने लिख दी, यूज प्रोमो कोड। उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ से सिमिलर लाइन पर ही आना चाहिए, तो इसके लिए मैंने क्या यूज कर लिया, एक स्पैन टैग को मैंने यहाँ से क्रिएट कर लिया। अब स्पैन टैग के अंदर हम क्या क्रिएट करेंगे, इसका एक पार्टिकुलर क्लास नेम दे देंगे, क्योंकि हम इस पे कुछ अलग सी प्रॉपर्टी क्या करने वाले हैं, इंप्लीमेंट करने वाले हैं। तो इसका क्लास नेम मैंने प्रोमो रख दिया यहाँ से। उसके बाद जो हमारा कोड था, कोड क्या था, BOH23232, आप कुछ भी रख सकते हैं यहाँ से। मैंने आपको समझने के लिए यहाँ पर एक कोड दे दिया। उसके बाद इसको सेव किया। सेव करने के बाद आप पेज को अगर रिफ्रेश करते हैं यहाँ से, तो यहाँ पर यूज प्रोमो कोड, ये भी कोड भी आ चुका है। सिमिलर लाइन पर लाने के लिए मैंने यहाँ पर किसका यूज किया था, अगर आप देखें तो सिमिलर लाइन पर आ चुका है, इसलिए मैंने यहाँ पर पैराग्राफ जो कि क्या होता है, एक ब्लॉक एलिमेंट होता है, स्पैन क्या होता है, एक इनलाइन एलिमेंट होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर इनलाइन एलिमेंट का यूज कर लिया है। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट हमारे पास है एक्सपायरीज जनवरी, यहाँ पर वन टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, इसके लिए एक्सपायरी डेट जो होती है उसको हम यहाँ पर देने वाले हैं, जिसके लिए हम क्या करेंगे, एक और पैराग्राफ को यहाँ से क्रिएट कर लेते हैं, जिसके लिए पी टैग, यहाँ से पैराग्राफ टैग को लिया और इसको भी हम एक अलग से क्लास नेम देंगे क्योंकि इसका कलर हमने रेड सेट कर रखा है। तो यहाँ से इसका जो मैंने क्या दे दिया, क्लास नेम दे दिया, एक्सपायर दिया दे दिया यहाँ से। उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या ऐड कर दिया, यहाँ से हम लिख देते हैं एक्सपायरी एक्सपायरी यहाँ पर लिखने वाले हैं हम। उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ से जो डेट होगी, एक्सपायरी जो भी डेट होगी वो आपको ऐड कर देना है। मान लीजिए मैंने यहाँ से जनवरी फर्स्ट और उसके बाद क्या दे दिया 2024 और इसको मैंने सेव किया। सेव करने के बाद अब पेज को रिफ्रेश करेंगे तो किस प्रकार से हमारा पेज यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है यहाँ से आप देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार से हमारा पेज क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। अब यहाँ पर जो हमारा पेज था क्या हो चुका है, जितनी भी चीज़ें उसके अंदर ऐड की गई थी वो सारी की सारी चीज़ें क्या हो चुकी हैं, यहाँ पर आ चुकी हैं हमारे वेब पेज के अंदर। सिमिलर क्या हो चुका है, क्रिएट हो चुका है। अब इसके लिए हम क्या ऐड करने वाले हैं, CSS को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। तो यहाँ पर CSS को इम्प्लीमेंट करते हैं सबसे पहले। तो ये पूरा का पूरा जो हमारा क्या था, कूपन था, वो क्रिएट हो चुका है HTML के हेल्प से। अब इस पर CSS को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो CSS को इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सबसे पहले जो हमारी इमेज है, अगर आप इमेज को यहाँ पर देख रहे हैं, ये इमेज पूरे के पूरे कूपन का जो भी एरिया है उसको ऑक्यूपाई कर रहा है। तो इस इमेज की साइज को सबसे पहले हम सेट कर देते हैं। तो यहाँ से इमेज सेलेक्टर को मैंने लिया, यहाँ से इमेज जो कि एक एलिमेंट सेलेक्टर है, डायरेक्टली हम इमेज के लिए सेट करने वाले हैं। तो इमेज के लिए मैंने कोई क्लास नेम या फिर आईडी नहीं दे रखा है, तो यहाँ से मैंने डायरेक्टली इमेज को सेलेक्ट किया। उसके बाद इसके लिए हम इसकी जो विड्थ है उसको हम सेट करने वाले हैं हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट कहने का क्या मतलब है, जो भी इसका पेरेंट होगा उसी के अकॉर्डिंग ये क्या हो जाएगी, जो हमारी इमेज है वो हंड्रेड परसेंट सेट हो जाएगी। तो अभी के लिए हमारी जो इमेज है पूरे के पूरे वेब पेज के, यानी कि जो पूरा का पूरा हमारा डॉक्यूमेंट है इसके अकॉर्डिंग क्या हो रही है, हंड्रेड परसेंट विड्थ को ऑक्यूपाई कर रही है। बट अभी इसको हम सेट करने वाले हैं। उसके बाद क्योंकि अभी इसका जो पेरेंट है, जो हमारा इमेज है, इसका जो भी पेरेंट है, डिव इसका पेरेंट है, उसके लिए कोई भी प्रॉपर्टी नहीं सेट की गई है। इसी वजह से ये डॉक्यूमेंट को अपना पेरेंट मान करके उसके अकॉर्डिंग ये क्या कर रहा है, अपनी विड्थ को हंड्रेड परसेंट यहाँ पर ले रहा है। इसके बाद हमें क्या करना है, जो भी हमारा कूपन है, कूपन के लिए सबसे पहले यानी जो हमारा आउटर एरिया है कूपन, इसके लिए हम प्रॉपर्टी सेट करने वाले हैं। कूपन कौन सा होगा, जो आपको आउटसाइड का पूरा का पूरा बॉक्स के रूप में यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है, ये पूरा का पूरा कूपन है, इसी के अंदर सारी चीजें हैं। तो यहाँ पर कूपन के लिए प्रॉपर्टी हम सेट करने वाले हैं। जैसे इससे पहले हम कंटेनर लेते थे, वैसे यहाँ पर मैंने उसका नेम कूपन रख दिया है और कंटेनर को मैंने पार्टिकुलर अलग अलग सेपरेट कर दिया है। तो यहाँ पर अब हम करने क्या वाले हैं, कूपन के लिए प्रॉपर्टी इंप्लीमेंट करने के लिए मैंने यहाँ से क्या ले लिया, कूपन ले लिया। उसके बाद इसके लिए हम प्रॉपर्टी इंप्लीमेंट करेंगे, नेम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से मैंने इसका नेम क्या रखा हुआ है, कूपन रखा हुआ है। इसी को सेम हम कॉपी पेस्ट कर लेंगे ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो यहाँ पर। और इसी को मैंने यहाँ से क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया। तो मैंने यहाँ से क्या लिया हुआ है, कूपन लिया हुआ है। अब इसके लिए जो प्रॉपर्टी इंप्लीमेंट करेंगे, सबसे पहले मुझे पता है इसको बॉर्डर दिया गया है, एक बॉर्डर देते हैं तब आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। जैसे डॉटेड बॉर्डर दिया गया है वो भी ग्रे कलर का, तो इसके लिए हम बॉर्डर सेट करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ से बॉर्डर प्रॉपर्टी को सेट कर दिया। बॉर्डर प्रॉपर्टी कितने पिक्सल्स मैंने यहाँ से एज्यूम किया फाइव पिक्सल्स की बॉर्डर प्रॉपर्टी, वो भी डॉटेड मैंने यहाँ से रख दिया। और उसके बाद मैंने यहाँ से क्या सेट कर दिया, यहाँ से इसका कलर मैंने बी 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 यहाँ से कुछ ग्रे कलर मैंने इसका सेट कर दिया हुआ है। और इसके बाद हम क्या करने वाले हैं, पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ से आउटर एरिया में अगर आप देखें तो बॉर्डर क्या हो चुका है, इंप्लीमेंट हो चुका है। अगर इंस्पेक्ट करके देखते हैं तो आपको जो कूपन वाला ऑप्शन है वो अच्छे से समझ में आएगा। अगर मैं इस कूपन पे जाऊं कि कूपन कौन सा पार्ट है हमारे पेज का, तो वो आपको यहाँ से अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर आने वाले हैं। तो यहाँ से ये पूरा का पूरा जो आपको एरिया देखने को मिल रहा है, ये वाला, ये पूरा का पूरा हमारा क्या है, कूपन का एरिया है। इसको हम थोड़ा सा जूम इन करते हैं, यहाँ से जूम आउट करते हैं। तो उसके बाद ये पूरा का पूरा जो एरिया आपको देखने को मिल रहा है ये हमारा कूपन वाला एरिया है। जैसे कि हम यहाँ पर ले जाते हैं तो उस कंडीशन पे इसको थोड़ा सा हम जूम आउट कर लेते हैं। उसके बाद हंड्रेड परसेंट पर रखते हैं। और इसके बाद मुझे करना क्या है, यहाँ से नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो इम्प्लीमेंट करनी है, यहाँ से मैंने आउटर एरिया में बॉर्डर भी सेट कर दिया है, जिससे हमें पता चल रहा है कि हमारा कूपन वाला एरिया कौन सा है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ तक ये पूरा का पूरा एरिया हमारा कूपन का एरिया है। अब जो यहाँ पर हमारा पूरा का पूरा कूपन है, यानी कि जो पूरा का पूरा बॉक्स है, इसके लिए हम विड्थ सेट करने वाले हैं, क्योंकि इसकी विड्थ जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो इसकी विड्थ को हम सेट करने वाले हैं। कूपन की जो विड्थ है इसको मैंने क्या सेट कर दिया, इसकी विड्थ को मैंने 80 परसेंट सेट कर दिया। तो यहाँ से मैंने इसकी विड्थ को 80 परसेंट सेट कर दिया। उसके बाद पेज को सेव किया। सेव करने के बाद यहाँ से हम पेज को रिफ्रेश करेंगे तो हमारा अब जो कूपन है वो कुछ इस प्रकार से क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। इसको हम क्या करते हैं, यहाँ से रिफ्रेश करते हैं तो जो हमारा अब कूपन है किस प्रकार से डिस्प्ले हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद अब हमें क्या करना है, इसको हम हंड्रेड परसेंट जूम पर रखते हैं तो इस प्रकार से जो हमारा अब कूपन है वो क्या हो चुका है, क्रिएट हो चुका है। अब इसके लिए हम क्या सेट करने वाले हैं, कुछ प्रॉपर्टी और इम्प्लीमेंट कर लेते हैं। कुछ प्रॉपर्टी और क्या, जैसे कि यहाँ पर बॉर्डर रेडियस हम चारों साइड से क्या करना चाहते हैं, इसको राउंड करना चाहते हैं 15 पिक्सल्स के इक्वल। तो उस कंडीशन पे मैंने बॉर्डर रेडियस इंप्लीमेंट कर दी और पेज को सेव किया। अभी हमारा जो कूपन था, यहाँ पर ये जो एरिया आपको देख, देखने को मिल रही है ये राउंडेड नहीं है, तो इसको हम राउंडेड करने के लिए मैंने 15 पिक्सल्स का बॉर्डर रेडियस यहाँ पर इंप्लीमेंट कर दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये क्या हो चुकी है, राउंडेड हो चुका है। जो भी कॉर्नर थे वो क्या हो गए हैं, राउंडेड हो गए हैं। इधर भी आप देख सकते हैं और इस साइड भी आप देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमें क्या इंप्लीमेंट करनी है, अब यहाँ पर अगर आप देखें जो हमारी इमेज है, जो हमारा कूपन है, इसके अकॉर्डिंग 100% क्या हुई है, सेट हुई है। अभी तक ये पूरे के पूरे पेज के अकॉर्डिंग यानी पूरे डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग 100% थी, इसलिए पूरे पेज पर थी। बट मैंने यहाँ पर क्या कर दिया है, जो हमारा कूपन था यानी कि जो हमारा ड्यू है उसके लिए जो मैंने विड्थ सेट कर दी है वो 80% सेट कर दी है। तो अब 80% इस इस 80% का 100% हमारे इमेज के लिए विड्थ क्या हो चुकी है, सेट हो चुकी है। अब नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, अब यहाँ पर हम कुछ मार्जिन को भी इम्प्लीमेंट कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखें तो जो हमारा कूपन है इसके लिए कोई भी मार्जिन नहीं है। तो यहाँ पर हम मार्जिन क्या ऐड करने वाले हैं, मार्जिन को ऐड करके जो ये हमारा कूपन है इसको हम सेंटर में लाना चाहते हैं। तो जब भी हमें किसी भी एलिमेंट को सेंटर में लाना होता है तो उसके लिए हम टेक्स्ट अलाइन सेंटर करके सबसे पहले देखते हैं कि क्या इफेक्ट आता है। मान लीजिए मैंने यहाँ से टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर लिया, तो उस कंडीशन पे मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद पेज को रिफ्रेश किया तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सिर्फ टेक्स्ट के ऊपर इंप्लीमेंट हो रहा है, लेकिन मुझे पूरे के पूरे अपने कूपन को कहाँ पर लाना है, सेंटर में लाना है। तो इसको हटाएंगे इस प्रॉपर्टी को। मुझे क्या यूज़ करना होगा, जो मार्जिन है उसको मुझे ज़ीरो ऑटो सेट करना होगा। तो जब भी मैंने मार्जिन को ज़ीरो ऑटो सेट कर दिया उस कंडीशन पे पूरा का पूरा जो भी हमारा पेज होगा उसके अंदर जो भी यहाँ पर चीज़ें होंगी वो क्या हो जाएंगी, सेंट्रलाइज हो जाएंगी। यानी कि दोनों साइड से, लेफ्ट एंड राइट साइड से इक्वली मार्जिन क्या हो जाएगी, हमारे डॉक्यूमेंट को मिल जाएगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से जो हमारा पेज था वो क्या हो चुका है, यहाँ पर डिस्प्ले होने लगा है। अब नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, यहाँ से अब जो इसकी विड्थ है, जो किसकी विड्थ है, जो हमारा कूपन है, अभी तक मैंने इसकी विड्थ को क्या सेट किया हुआ था, 80% कर दिया था, लेकिन अब यहाँ पर हम इसकी विड्थ को फिर से सेट करने वाले हैं। अभी इसकी विड्थ को अगर हम देखें क्या है इसकी विड्थ, तो उसको हम देख सकते हैं। तो यहाँ से जो मेरा पूरा का पूरा कंटेनर है इसकी जो भी विड्थ है इसको हम थोड़ा सा क्या करने वाले हैं, कम करने वाले हैं। ये कंटेंट है, यहाँ पर जो भी इसकी हाइट एंड विड्थ है इसको हम कम करने वाले हैं। कम करके, क्योंकि अभी ये पूरे के पूरे पेज के अंदर क्या हो रहा है, फिट इन हो रहा है। तो जो हमारी इमेज है इसके लिए हम विड्थ क्या करने वाले हैं और एडजस्ट करने वाले हैं। तो यहाँ से मैंने विड्थ को कितना ऐड कर दिया, मान लेते हैं 500 पिक्सल्स के इक्वल मैंने सेट कर दिया पिक्सल्स में। उसके बाद मैंने सेव किया, सेव करने के बाद पेज को रिफ्रेश किया। यहाँ से पेज को रिफ्रेश करने के बाद जो हमारी इमेज है कुछ इस प्रकार से क्या हो गई है, सेट हो गई है। अभी के लिए अगर मैं इसको हटा दूँ तो क्या इफेक्ट पड़ता है उसको हम देखने वाले हैं। तो पेज को रिफ्रेश किया, कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं उसको नहीं भी ऐड करेंगे तो कोई यहाँ पर इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैंने इसकी विड्थ को किसमें सेट कर दिया है, पिक्सल्स में। इसकी विड्थ को थोड़ा सा हम और ज़्यादा करने वाले हैं, यहाँ से 600 पिक्सल्स मैंने सेट कर दिया और पेज को सेव किया। सेव करने के बाद पेज को यहाँ से रिफ्रेश करते हैं तो अब 600 पर यहाँ पर पिक्सल्स की विड्थ क्या हो चुकी है, सेट हो चुकी है। अब नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, अब जो भी हमारा कंटेनर है इसको मैंने समझने के लिए यहाँ पर 80% दिया था, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मुझे सिमिलर यहाँ पर रखना है तो इसको मान लीजिए मैंने यहाँ पर कमेंट आउट कर दिया।
और यहाँ पर इसको 80 परसेंट की जगह इसकी विड्थ को थोड़ा सा हम और कम करने वाले हैं। मान लीजिए मैंने 80 परसेंट की जगह इसको 50 परसेंट कर दिया, तो उस कंडीशन पे किस प्रकार से डिस्प्ले होगा इसको भी हम चेक कर सकते हैं यहाँ से। तो जितना ज़्यादा आप चीज़ों को एक्सपेरिमेंट करके खुद से देखेंगे उतना ज़्यादा आप क्या कर पाएंगे, समझ पाएंगे। तो यहाँ से मैंने ये चीज़ें कर दी। तो इसको वैसे मैं यहाँ पर किस में सेट करने वाली हूँ, पिक्सल्स के अंदर ही इसको सेट करने वाली हूँ। तो यहाँ से आप इसको किस में सेट कर देंगे, पिक्सल्स में ही सेट कर देंगे। तो ये विड्थ किसके अकॉर्डिंग सेट हो चुकी है, जो हमारा कूपन है यानी कि जो हमारा आउटर ड्यू है उसी के अकॉर्डिंग जो हमारा पूरा का पूरा कंटेनर है उसकी विड्थ क्या हो गई है, सेट हो गई है। जब हमारे आउटर ड्यू की यानी कि जो हमारा कंटेनर है उसकी विड्थ 600 पिक्सल्स है, तो जो हमारी इमेज होगी इसकी भी विड्थ उसकी 100% होगी, यानी 600 पिक्सल्स के ही इक्वल इसकी भी विड्थ हो जाएगी। अब नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, नेक्स्ट काम जो है यहाँ पर हमारा जो कंटेनर है यानी कि हमने टोटली थ्री कंटेनर यहाँ पर क्या कर रखे हैं, क्रिएट कर रखे हैं। फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया। इस प्रकार से थ्री कंटेनर है। तो इन कंटेनर के लिए मुझे कुछ प्रॉपर्टी को यहाँ पर इंप्लीमेंट करनी है। तो यहाँ से मैंने एज अ कंटेनर यहाँ पर सिलेक्टर ले लिया। तो यहाँ से मैं डायरेक्टली इसको कॉपी कर लूंगी ताकि कोई भी चीज़ें यहाँ पर मिसमैच ना हो। उस कंडीशन पे यहाँ पर पेस्ट किया। अब यहाँ पर कंटेनर के लिए मुझे प्रॉपर्टी सेट करनी है। कंटेनर के लिए क्या प्रॉपर्टी सेट करनी है, जैसे यहाँ पर जो ये टेक्स्ट है ये भी एक कंटेनर के अंदर है, ये भी कंटेनर के अंदर है, ये सारी चीज़ें भी, ये सारी चीज़ें यहाँ पर सेकंड कंटेनर के अंदर लिखी गई हैं। उसके बाद ये दोनों चीज़ें भी एक कंटेनर के अंदर लिखी गई हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं पैडिंग को इम्प्लीमेंट करने वाली हूँ, क्योंकि यहाँ पर अगर टेक्स्ट को आप देखते हैं तो लेफ्ट साइड में काफ़ी ज़्यादा है ये, इसको थोड़ा सा हम राइट साइड की तरफ शिफ्ट करने वाले हैं। तो इसलिए यहाँ पर हम पैडिंग इंप्लीमेंट कर देंगे। किस साइड से, टॉप एंड बॉटम से थोड़ी थोड़ी पैडिंग देंगे टू टू पिक्सल्स की, एंड लेफ्ट साइड से, लेफ्ट एंड राइट साइड से हम इसको पैडिंग देने वाले हैं सिक्सटीन सिक्सटीन पिक्सल्स की। तो उस कंडीशन पे यहाँ पर सबसे पहले मैंने क्या इंप्लीमेंट कर दिया, पैडिंग टू पिक्सल्स की यहाँ पर टॉप एंड बॉटम साइड से, एंड सिक्सटीन सिक्सटीन पिक्सल्स की मैंने पैडिंग यहाँ पर कहाँ से दे दी, लेफ्ट एंड राइट साइड से। और मैंने यहाँ से पेज को रिफ्रेश कर दिया। रिफ्रेश करने पर अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर जो पैडिंग है वो क्या हो चुकी है, इम्प्लीमेंट हो चुकी है। इसको थोड़ा सा हम इसका जूम क्या करते हैं, हंड्रेड परसेंट पर रखते हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देख, देखते हैं कि पैडिंग इम्प्लीमेंट हुई है कि नहीं हुई है, तो यहाँ पर जो हमारी एरिया है इसके लिए हम पेज को रिफ्रेश करते हैं और यहाँ से इस पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर हम एक सिंगल सिंगल कंटेनर के ऊपर आ करके यहाँ पर चेक कर सकते हैं, टू पिक्सल्स की पैडिंग यहाँ पर मिल चुकी है टॉप एंड बॉटम से, लेफ्ट एंड राइट से सिक्सटीन सिक्सटीन पिक्सल्स की पैडिंग मिल चुकी है। इसी प्रकार से इस वाले कंटेनर को हम देख सकते हैं तो सेम पैडिंग मिली हुई है, सेम पैडिंग यहाँ पर भी इंप्लीमेंट की गई है।
उसी प्रकार से जो हमारा थर्ड वाला यहाँ पर कंटेनर है, ये वाला है, तो इसके लिए भी हम पैडिंग एंड पैडिंग को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। मार्जिन अभी यहाँ पर कुछ भी नहीं दी गई है। तो इस प्रकार से मैंने इतनी सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर दिया, जो कि सिमिलर इसी प्रकार से देखने में क्या हो रहा है, यहाँ पर हमारा जो यहाँ पर कूपन है वो क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम क्या इंप्लीमेंट करने वाले हैं, यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो इसका कलर कैसे डिस्प्ले हो रहा है। ये जो कलर है, जो हमारा कंटेनर है टॉप वाला, फर्स्ट वाला, इसका कलर कैसा है, यहाँ पर ग्रे कलर में है। इसी प्रकार से ये वाला जो है हमारा लास्ट वाला कंटेनर है, इसका भी कलर कैसा है, ग्रे है। जैसे कि आप इसको देख सकते हैं, थोड़ा सा अगर जूम इन करेंगे तो ये भी हमें देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं लाइट कलर में ग्रे कलर यहाँ पर हमें क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। उसी प्रकार से यहाँ पर टॉप में भी सिमिलर कलर हमें क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। इसको हम थोड़ा सा जूम इसका कम कर लेते हैं। तो इस प्रकार से भी हमें चीज़ें क्रिएट करनी है, जिसके लिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से बैकग्राउंड कलर सेट करने वाले हैं अपने कंटेनर के लिए। और जो हमारा बीच वाला यानी सेकेंड वाला कंटेनर है उसके लिए मैंने बैकग्राउंड कलर क्या सेट कर रखा हुआ है, पहले से व्हाइट सेट कर रखा है। तो ये प्रॉपर्टी चेंज नहीं होगी, क्योंकि जो इनलाइन प्रॉपर्टी होती है इसका ये जो सिलेक्टर मैंने यूज किया हुआ है इनलाइन, अगर इनलाइन की हेल्प से आप किसी भी प्रॉपर्टी को सेट कर देते हैं तो उस कंडीशन पे आप किसी भी प्रॉपर्टी, किसी भी सेलेक्टर की हेल्प से उसकी प्रॉपर्टी को चेंज नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने क्लास सेलेक्टर यूज किया हुआ है तो इसकी हेल्प से आप इसको चेंज नहीं कर पाएंगे। बैकग्राउंड कलर मैंने यहाँ से क्या सेट कर दिया, यहाँ से F1, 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 तो यहाँ से मैंने grey colour, light grey colour में सेट कर दिया और पेज को मैंने यहाँ से क्या कर दिया, रिफ्रेश कर दिया। उस कंडीशन पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर क्या हो चुका है, जो कलर है वो ग्रे कलर सेट हो चुका है। टॉप में भी जो हमारा कंटेनर था और बॉटम में जो कंटेनर था, बट यहाँ पर जो बीच वाला यहाँ पर कंटेनर था इसके लिए जो कलर मैंने सेट किया था वो बाय डिफॉल्ट व्हाइट सेट कर दिया था with the help of inline CSS, इसलिए इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। उसके बाद अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर जो हमारे ये कोड दिए गए हैं इसको थोड़ा सा बोल्ड करना है और इसका कलर इसके बैकग्राउंड में भी सिमिलर कलर क्या कर देना है, सेट कर देना है, वो भी ग्रे कलर। तो इसके लिए हम क्लास हमने क्या क्रिएट कर रखा था, क्लास को अगर हम देखें तो इस पार्टिकुलर स्पैन के लिए मैंने क्लास जो लिया था प्रोमो लिया था, तो इस क्लास को हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और इसके लिए हम प्रॉपर्टी को क्या कर देंगे, इंप्लीमेंट कर देंगे। तो प्रोमो को मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया। तो सबसे पहले इसका बैकग्राउंड कलर हम सेट करने वाले हैं। तो यहाँ से मैंने लाइट ग्रे, यहाँ पर इसके लिए भी थोड़ा सा डार्क में जाएंगे लाइट से, और इसके लिए मैंने सेट कर दिया कलर और पेज को रिफ्रेश किया। तो यहाँ से अगर आप देखें तो इसके बैकग्राउंड में भी कलर क्या हो चुका है, सेट हो चुका है। अब मुझे इसको बोल्ड करना है, तो यहाँ से मैंने फॉन्ट वेट प्रॉपर्टी का यूज़ किया। तो सबसे पहले यहाँ से हम इसको बोल्ड कर देते हैं। तो मैंने फॉन्ट वेट लिया और इसको मैंने बोल्ड कर दिया 700 यहाँ पर और इसको मैंने सेव किया। सेव करने के बाद पेज को मैंने रिफ्रेश किया तो यहाँ से ये क्या हो चुका है, बोल्ड हो चुका है। अब नेक्स्ट काम हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा हम क्या देने वाले हैं, पैडिंग देने वाले हैं चारों साइड से, यानी कि जो हमारा यहाँ पर टेक्स्ट है इसको हम चारों साइड से क्या देने वाले हैं, थोड़ी थोड़ी पैडिंग इंप्लीमेंट करने वाले हैं। जिसके लिए मैंने यहाँ से पैडिंग को यूज़ किया, पैडिंग प्रॉपर्टी। मान लेते हैं यहाँ से मुझे थ्री थ्री पिक्सल्स की पैडिंग देनी है, तो मैंने इसके लिए मैंने थ्री थ्री पिक्सल्स की पैडिंग को भी इम्प्लीमेंट कर दिया। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इस एलिमेंट को क्या हो चुकी है, पैडिंग भी मिल चुकी है। पार्टिकुलर इस एलिमेंट को अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर पैडिंग भी क्या हो चुकी है, इंप्लीमेंट हो चुकी है। तो इस प्रकार से इसको मैंने सेट कर दिया। उसके बाद अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर इसको बोल्ड भी मैंने कर दिया है। इसके बाद जो हमारा एक्सपायरी डेट है यहाँ पर, इसके लिए भी मुझे प्रॉपर्टी क्या करनी है, सेट करनी है। तो इसके लिए प्रॉपर्टी इंप्लीमेंट करने के लिए मुझे पता है कि इसका क्लास नेम हमने क्या दिया हुआ है, तो यहाँ से एक्सपायरी यहाँ पर क्लास नेम दिया हुआ है, इसी को कॉपी कर लेंगे और इसी के अंदर सारी चीज़ें मैंने क्या कर रखी है, इंप्लीमेंट कर रखी है। तो यहाँ से मैंने इसको सेलेक्ट किया एज अ क्लास सेलेक्टर और पेस्ट किया और इसका सबसे पहले जो टेक्स्ट कलर है वो हमें चेंज करना है टू रेड। तो मैंने इसका जो कलर है वो क्या से चेंज कर दिया, यहाँ से रेड कर दिया। पेज को रिफ्रेश किया तो इसका कलर कैसा हो चुका है, रेड हो चुका है। इसको भी हम थोड़ा सा क्या कर देते हैं, बोल्ड कर देते हैं। तो इसको बोल्ड करने के लिए हम बहुत ज़्यादा डार्क में नहीं ले जाएंगे, फिर भी हम इसको थोड़ा सा यहाँ पर बोल्ड करने वाले हैं। फॉन्ट वेट मैंने यहाँ पर इसको कितना दे दिया, इसके पहले वाले एलिमेंट को मैंने 700 दिया था, इसे थोड़ा सा लाइट रखेंगे इसलिए मैंने इसको 600 दे दिया। उसके बाद यहाँ से मैंने पेज को क्या कर दिया, रिफ्रेश कर दिया, तो ये भी बोल्ड हो चुका है। जो हमारा टेक्स्ट है ये क्या हो चुका है, यहाँ पर बोल्ड हो चुका है। अब अगर यहाँ पर आप देखते हैं जो आपको H2 यहाँ पर हेडिंग दिख रही है टॉप में, अगर आप इसको भी क्या करना चाहते हैं, इसकी साइज थोड़ा बढ़ाना चाहते हैं तो आप बढ़ा सकते हैं, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, ऐसे ही इसको छोड़ सकते हैं। तो यहाँ से अगर आप देखें चीज़ों को तो यहाँ पर आप अब देखते हैं तो यहाँ पर किस प्रकार से आपका जो कूपन था वो क्या हो चुका है, वो तैयार हो चुका है। तो इस प्रकार से जो हमारा कूपन का ऑप्शन था वो क्या हो चुका है, यहाँ पर तैयार हो चुका है। किस प्रकार से मैंने इसको डिजाइन किया वो चीज़ें आपने अच्छे से देखी। यहाँ पर HTML and CSS का यूज़ करके हमने क्या कर लिया, इसको डिजाइन कर लिया है। अगर इसमें और भी चीज़ें आप चेंज करना चाहते हैं तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग चीज़ हम आपको बताने वाले हैं। इसी प्रकार से हमें यहाँ पर एक ही लाइन के अंदर थ्री या फाइव या फिर सेवन या फिर एट मल्टीपल टाइप्स कूपन्स हमें क्रिएट करने हैं, तो उसको हम किस प्रकार से क्रिएट कर सकते हैं। तो इसको अगर हमें क्रिएट करना है, हम सिमिलर चीज़ को कॉपी पेस्ट करके आपको बताने वाले हैं, उसमें कुछ चीज़ों को हम चेंज भी करेंगे। तो यहाँ से मान लेते हैं ये फर्स्ट वाला कूपन हमारा तैयार है, तो यही सारी चीज़ें रहेंगी। CSS को हमें बार बार इंप्लीमेंट नहीं करना पड़ेगा, बट HTML का कोड हमें लिखना पड़ेगा। तो यहाँ से मैंने एक और HTML के लिए इसी चीज़ को मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ से मैंने क्या कर दिया, एक कमेंट दे दिया। कमेंट क्या दे दिया यहाँ से, सेकंड।
सेकंड मैंने नेम का यहाँ से कमेंट दे दिया। कमेंट देने के बाद मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया। अब पेस्ट करने के बाद यहाँ से लर्न Computer GSCTI जहाँ पर आपको दिख रहा है, यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, लर्न, यहाँ पर हम ले लेते हैं कुछ अदर नेम, यहाँ से GSCTI simple सा रख लेते हैं। उसके बाद मुझे एक और चाहिए, यहाँ से मैंने इसको सबसे पहले सेव किया। सेव करने के बाद पेज को रिफ्रेश किया तो यहाँ पर जो सेकंड वाला आया इसके नीचे आ चुका है, लेकिन मुझे इसको सेम लाइन पे लाना है। तो आप सभी ने पढ़ा हुआ है कि जब भी एलिमेंट को सेम लाइन पर लाना होता है तो उस कंडीशन पे कूपन है हमारे, तो इसको सेम लाइन पर लाने के लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ से जो डिस्प्ले सेट करनी होगी वो इनलाइन ब्लॉक सेट करनी होगी। तो मैंने यहाँ से डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक कर दिया। उस कंडीशन पे ये दोनों के दोनों सिमिलर लाइन पर आ जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद अब मुझे क्या करना है, इसी प्रकार से एक और क्रिएट करना है तो उसको भी हम क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए भी हमें क्या करना होगा, कॉपी पेस्ट करना होगा। सेकंड वालों को मैंने यहाँ से इसको कॉपी कर लिया और यहाँ से कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैंने थर्ड वाले एलिमेंट को भी क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया। थर्ड वाला जो हमारा कूपन है इसको भी मैंने क्या कर दिया, यहाँ पर पेस्ट कर दिया। उसके बाद मैंने यहाँ से सॉफ्टवेयर मैंने इसका नेम दे दिया और इसको भी मैंने क्या कर दिया, सेव कर दिया। सेव करने के बाद यहाँ से पेज को रिफ्रेश किया तो थर्ड वाला भी क्या हो चुका है, यहाँ पर इम्प्लीमेंट हो चुका है। अब कुछ चीज़ें इसमें क्या हो रही हैं, यहाँ से मिसमैच हो रही हैं, क्योंकि यहाँ पर पूरा का पूरा यहाँ पर मैंने इसका क्लास का नेम चेंज किया हुआ है। मुझे चेंज कहाँ पर करना है, यहाँ पर करना है, इस वजह से ये सही रिजल्ट नहीं आ रहा है। तो मैंने इसको चेंज कर दिया और यहाँ से इसको सेव कर दिया। सेव करने के बाद पेज को मैंने यहाँ से रिफ्रेश किया। रिफ्रेश करने के बाद अब अगर देखते हैं तो यहाँ पर इसके लिए यहाँ पर जो जगह है वो कम हो रही है, इस वजह से ये नेक्स्ट लाइन के अंदर क्या हो जा रहा है, आ जा रहा है। बट इसी प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इसको क्रिएट कर सकते हैं। अगर मुझे यहाँ पर जो मार्जिन हमने सेट की हुई थी इसको भी हटा देते हैं। मार्जिन क्या दिया था मैंने, ऑटो दिया था। इस मार्जिन को अभी के लिए हम यहाँ से हटाने वाले हैं और इसको हम सेव करते हैं। सेव करने के बाद पेज को हम यहाँ से रिफ्रेश करते हैं तो भी कोई चेंज नहीं आया, क्योंकि जो इसकी विड्थ है वो क्या है, काफ़ी ज़्यादा है। इस वजह से अगर इसकी विड्थ को हम थोड़ा सा और कम कर लेते हैं, यहाँ से मान लेते हैं कि इसकी विड्थ को मैंने यहाँ से क्या रख लिया, 400 पिक्सल्स के इक्वल रख दिया और इसको सेव किया। सेव करने के बाद पेज को मैंने रिफ्रेश कर दिया तो इस कंडीशन पे आप देख सकते हैं तीन के तीनों जो हमारे कूपन्स हैं वो क्या हो चुके हैं, सिमिलर लाइन के अंदर आ चुके हैं। अगर यहाँ से आपको इमेज चेंज करनी है, टेक्स्ट चेंज करना है तो आप HTML कोड के अंदर जा करके आप क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। देख लेते हैं यहाँ पर अगर हमारे पास कुछ और भी इमेज है तो उसको हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ से मान लीजिए मुझे इमेज नेम की एक फाइल है, इसको मुझे ऐड करना है सेकंड वाले के लिए, तो मैं इसको ऐड करने वाली हूँ जो हमारा सेकंड है। तो यहाँ पर हम इस इमेज को ही चेंज कर लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए।
तो यहाँ से मैंने इस वाले को ले लिया और लास्ट वाले के लिए भी हम चेंज करेंगे। सबसे पहले पेज को रिफ्रेश करते हैं तो ये हमारी GSCTI की इमेज यहाँ पर आ चुकी है। इसकी हाइट एंड विड्थ आपको चेंज नजर आ रही है। क्यों नजर आ रही है? क्योंकि यहाँ पर जो हमारी इमेज है इसकी जो साइज है ये इस वाले इमेज की अपेक्षा क्या है, कम है। इस वजह से इसकी साइज क्या हो रही है, कम हो रही है। इसको भी हम अपने आप से क्या करेंगे, सेटअप करेंगे। आगे चल करके चीज़ों को जब हम पढ़ेंगे तो इसको भी आप क्रिएट करना सीख जाएंगे। बट अभी के लिए आपको सिंपल सा क्या ध्यान देना है कि किस प्रकार से हम क्या करते हैं, कूपन ऑप्शंस को क्रिएट करते हैं। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, खुद से इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं और मल्टीपल मल्टीपल कूपन ऑप्शंस को क्रिएट करके क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो अभी अभी के लिए मैंने पेज को रिफ्रेश किया और इसकी साइज़ को हम पहले जैसे रख देते हैं। यहाँ से इन चीज़ों को हम हटा देते हैं। तो इसको मैंने कमेंट से हटा दिया और जो मैंने डिस्प्ले इनलाइन दिया था इसको मैंने कमेंट कर दिया और यहाँ से मैंने पेज को रिफ्रेश किया तो हमारा जो कूपन है वो क्या हो चुका है, सिमिलर तरीके से यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। आई होप दोस्तों अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के पास शेयर करना।